हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं realme C2 के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग बातें जो कि आपको जान लेना बहुत ही ज़रूरी है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि अगर आपका realme का कोई भी डिवाइस, मैं एक्चुअली ये वीडियो तो C2 के लिए बना रहा हूँ, लेकिन कोई भी डिवाइस आप इससे अनलॉक कर सकते हैं, लेकिन मैं जो मेथड बता रहा हूँ उसको अगर आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करोगे तो ही आपका काम होगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से एक बहुत ही छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी-अभी जस्ट आए हैं हमारे चैनल पे तो वेलकम करता हूं आपका। और उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए और आप हमेशा अपडेट हो जाओ इस युग में। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। दोस्तों, अगर आपके पास realme का C2 फ़ोन है या realme का कोई भी फ़ोन है, आप उसको किसी दूसरे realme के फ़ोन से कैसे आप अनलॉक कर सकते हैं ये आपको मैं आज बताने वाला हूँ। दोस्तों, जनरली आप अगर YouTube पे सर्च करोगे ना इस टाइप के वीडियो को, तो वो आपको किसी न किसी ऐप के बारे में बताएंगे और उससे जाके आपको फिर उसको रीसेट या फॉरगेट करने का आपको बताया जाएगा। लेकिन मैं आपको इस वीडियो में वैसा कोई भी ट्रिक्स आपको बताने वाला नहीं हूँ। बिल्कुल ये नया तरीका है दोस्तों, आप इसको सीख ले। 2020 में एकदम बहुत ही नए टाइप से मैं आपको वीडियो देने वाला हूँ इस चैनल के माध्यम से। तो फ्रेंड्स, जान लीजिए किस तरीके से होने वाला है, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने इसको अब यहाँ पे ये फ़ोन है, तो आप इसको किस तरीके से, अगर मान के चलिए कि ये पासवर्ड लॉक है, आप भूल गए हैं, आपका पासवर्ड कुछ काम नहीं कर रहा है, तो सेम आपको दूसरा realme का कोई भी ब्रांड आपको ले लेना है, कोई भी आपको दूसरा realme का फ़ोन ले लेना है। पहले मैं इसका पासवर्ड एक बार इसको अनलॉक कर लूँ, उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरीके से आप ये काम कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैंने अपने फ़ोन का पासवर्ड खोल लिया। तो आपको करना ये है कि कोई भी दूसरा फ़ोन लेना है, Realme U1, C3, C3 Pro, 5, 5 Pro, 5S, कोई भी फ़ोन आप ले लेना है। उसके बाद आपको करना ये है कि आपके अपने पुराने वाले फ़ोन का सिम कार्ड आपको निकाल लेना है। सबसे पहले दोस्तों ये काम आपको करना है। सिम कार्ड निकालने के बाद आपको करना ये है कि अब आप अपने दूसरे फ़ोन में वही सिम कार्ड आपको डालना है, ठीक है। दूसरे वाले में सिम कार्ड डालने के बाद, लेकिन एक बात आप याद रखें कि आपको अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड याद रखना होगा जो आपने उस realme फ़ोन में डाल रखा था। तो आपको यहाँ पे चल जाना है सेटिंग में। अब सेटिंग में जाने के बाद आपको करना यह है, मैं आपको थोड़ा पास ला के दिखा देता हूँ।
यहाँ पे आपको करना यह है कि जैसे यहाँ पे मैंने साइन इन किया हुआ है अपने चैनल के नेम के साथ, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है कुछ इस तरीके से। अब क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अकाउंट इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। तो पहले हम यहाँ पे अपना इंटरनेट को भी थोड़ा एक्सेस कर लेते हैं, तभी ये काम करेगा। तो यहाँ पे नेट कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप कुछ इस तरीके का आप मैसेज यहाँ पे देख पाएंगे। तो ये यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे आपके दोस्त का इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दिखेगा, तो उसको आपको यहाँ पे नीचे साइन आउट कर लेना है, ठीक है। आपके अपने दोस्त के फ़ोन में जो ईमेल आईडी है उसको साइन आउट कर लेना है और यहाँ पे साइन इन कर लेना है अपना वाला ईमेल आईडी। जी हाँ दोस्तों, आपको अपना ईमेल आईडी यहाँ से साइन इन करना है। अब जो नेक्स्ट प्रोसेस है उसको बहुत ही गौर से देखिए कि आपको करना क्या है, क्योंकि यहाँ से आपका मेन काम शुरू होता है कि आप किस तरीके से इसको करेंगे। बहुत ही गौर से ध्यानपूर्वक ये वीडियो देखें तभी आप इसको कर पाएंगे, वरना फिर नहीं कर पाएंगे, ठीक है ना। अब आपको करना यहाँ कि यहाँ पे आपको चले जाना है साइन इन सिक्योरिटी में, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, अब यहाँ पे आपका अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी कुछ इस तरीके से शो करेगा। अब आपको यहाँ पे करना क्या है कि यहाँ पे आपको चले जाना है चेंज पासवर्ड और reset password, दोनों में से कोई एक ऑप्शन आप सेलेक्ट कर लें। तो जैसे आप यहाँ पे चेंज पासवर्ड में जाएंगे, अब यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको ओल्ड पासवर्ड पूछा जाएगा। तो ओल्ड पासवर्ड तो आपको पता है नहीं, तो यहाँ पे आपको करना है फॉरगेट पासवर्ड, जैसे कि आप देख सकते हैं। और फॉरगेट पासवर्ड में जैसे ही आप क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पे कुछ सिक्योरिटी वेरिफिकेशन देखने को मिलेगा, जो कि आपके उसी मोबाइल पे कोड आएगा। तो कोड देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिक आ गया है और यहाँ पे आप ऑटोमेटिक फील हो गया है मैसेज के द्वारा। यहाँ पे देखिए realme वाले ने मैसेज भी भेज दिया। अब जो नेक्स्ट स्टेप करना है उसको बहुत गौर से देखिए। लेकिन फ्रेंड्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, एक छोटा सा रिक्वेस्ट है आपके लिए, ठीक है। अब यहाँ पे आपको करना ये कि देखिए 35 सेकेंड, 34 सेकेंड, 33 कुछ इस तरीके से टाइम रिमेनिंग आपको देने लगेगा। तो आपको करना क्या है कि यहाँ पे अब नेक्स्ट कर लेना है। अब कुछ करने की आपको ज़रूरत नहीं है, आपको अपना न्यू पासवर्ड यहाँ से जनरेट कर लेना है और यहाँ पे सेव कर लेना है। क्योंकि मैंने कुछ उस तरीके का किया नहीं है तो मैं आपको सिंपल एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ कि किस तरीके से आपको ये करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं कोई भी पासवर्ड यहाँ से क्रिएट कर सकता हूँ, मैं एग्जाम्पल के तौर पे बता सकता हूँ। तो फ्रेंड्स, इस मेथड के थ्रू आप अपने किसी भी फ़ोन को रीसेट कर सकते हैं बहुत ही इजी वे से, बिना किसी को पैसे दिए हुए, सर्विस सेंटर गए हुए और किसी मोबाइल के शॉप पे गए हुए।
फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा ये आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं और जो भी बातें हो, कोई भी दिक्कत हो आप हमें नीचे कमेंट्स करके बता सकते हैं। कोई भी दिक्कत हो वो भी आप हमें कमेंट्स करके बताएं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लें, इंस्टाग्राम आईडी मैं नीचे लिंक में दे दूंगा, आप वहां से जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन हो आप हमें बताएं, मैं उसका रिस्पॉन्स हंड्रेड परसेंट दूंगा और सभी को रिस्पॉन्स दूंगा। तो फ्रेंड्स, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत ही धन्यवाद। Thanks for watching, bye bye.